हेलो फ्रेंद्स, वेल्कम टू एससी वेदा कैसे हैं आप लोग, प्लीज कमेंट करें और हमारे इस इंग्लिश क्राश कोर्स की वीडियोस जो चल रही हैं हम अपने कोर्स की तरफ बहुत अच्छे से अग्रसर हो रहे हैं हम अलरेडी चार चाप्टर कर चुके हैं प्लेलिस बनी हुई है, नहीं देखी तो आप मारे चैनल की प्लेलिस पर जाके देख सकते हैं वो चाप्टर्स कौन से हैं, सब्जेक्ट वर्व एग्रिमेंट, टेंस, कंडिशनल सेंटेंस और आपका कोश्चन टाग और प्रिपोविशन के प्रैक्टर सेट्स चल रहे हैं, साथ में हमारा कंजेक्शन के दो लेक्चर अल्रेडी आ चुके हैं आज थर्ड लेक्चर है, और आपने अगर वो दोनों लेक्चर नहीं देखे तो उन्हें भी देख लें, क्योंकि उसी के कॉन्टिनिशन में यह है, आपको लेक्चर कैसे लग रहे हैं, प्लीज लाइक करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, शेयर करें, दोस्तों कमें करें, कैसा लग रहा है, मेहनत अच्छी लग रही है, आपको चीजे समझ आ रही है, आपकी improvement हो रही है, मौक टेस्स दिया करें, उसमें अपनी improvement को analyze करें, ठीक है दोस्तों, तो हम lecture 3 स्टार्ट करते हैं, without any time waste, ठीक है, अब है rather than या other than, इनके साथ than, than लगता है, THEN वाला नही rather but the pen, but कहां से आ गया, मैंने क्या कहा था, than लगेगा, कि मेरे पास, I would have watch, मतलब मैं खडी ले लूँगा, rather than the pen, pen के बजाए, rather than मतलब के बजाए, इसका मतलब क्या है, के बजाए, ठीक है, तो मैं watch ले लूँगा, rather than the pen, obviously watch अच्छी चीज़ है, pen तो कोई भी ले ले, I could rather design but to take part in action, मैं designing, I would rather resign, मैं resign कर दूँगा, action में part नहीं करूँगा, but, but यहां पर क्या but लगा दिया, तेखो, rather के साथ क्या है, then लगता है, तो यहां then लगेगा, I have no other desire than succeed in exam, मेरी कोई desire नहीं है, no other desire than, no other desire than, no other के साथ then लगा है, correct, he wants to marry no other girl, but my daughter, no other, अब but नहीं होगा, फिर से then, वो किसी और लट किसे शादी नहीं करना, चाहता सिवाए मेरी बेटी के, तो then होगा, तो समझ के, but लगा के error देता है, इससी, आपको then then लगाना है, rather than, other than, but कहां लगता है, बताया था न, else वाले सब में but लग जाता है, ठीक है न, but यहां else वा होता, but होता है, तो nobody else, but you shall be held responsible, यह होगा, ठीक है दोस्तो, next पे आते है, no, not, never, यह देखो, no, not, never, इनके साथ और लगता है, कभी भी nor ना यूज करे, nor सिर्फ एक ही case में लगता है, जब क्या होता है, आपका neither, तो neither के साथ nor, और और कहां लगता है, एदर के साथ और लग लगता है, और आपको लगता है, हाँ not है, तो nor, यह never है, तो nor लगता है, लेकिन नहीं, और लगता है, देखो कैसे, he did not sing, not dance with us, ना तो उसने sing किया, ना ही dance किया है हमारे साथ, तो he did not sing, यहाँ पर कोई नीदर तो लगा नहीं, तो यह ना नहीं होगा, दोस्तों, क्या ना तो उसने गाना गाया, ना चाह हमारे साथ, तो कि did के साथ मैंने लगाया था not, तो not लग गया, sing or dance with us, अब ठीक है, nor नहीं होगा, बिलकुल नहीं होगा, और देखो, I haven't invited him, और met him, ना तो मैंने उसे invite किया, ना ही मैं उससे मिला, तो और है correct, I have never seen, never लग गया, never seen Taj Mahal, nor, देखो, I have never seen Taj Mahal, nor visited Agra, अब लग रहा होगा, एकदम correct है, बट neither नहीं लगाया, या तो मैं यह लिखती, neither, I have neither seen Taj Mahal, nor visited Agra, तो correct होता, लेकिन या neither नहीं लगा, never लगा है, तो nor नहीं होगा, दोस्तो, और होगा, ठीक है, He did never phone or talk to him, तो he did never phone, हाँ, अब यह never, he did never phone or talk to him, अब यहाँ पर आपको लगा होगा, never है, तो और होगा, लेकिन नहीं, तो he did never, नहीं, he did not, he did not phone or talk to him, क्यों, क्योंकि उसने उससे ना phone क्या ना बात की, never मतलब क्या होता है, कभी नहीं, तो कभी नहीं नहीं यूज होगा, यहां पर कभी नहीं नहीं यूज होगा यहां पर होगा he did not phone or talk to him ना नो उसमें phone किया ना बात करी कभी नहीं नहीं यूज होगा यहां पर ठीक है और देखते हैं next क्या है कि देखो जब आपके यह वाले words हो तो हमेशा इनके बाद हम क्या लगाते हैं she is confident के बाद that होगा confident लगा है ना उसके बाद that होगा it is certain BJP will win या तो कॉमा लगा देती मैं but punctuation errors SSC में नहीं आती इसलिए क्या होगा यहां that होगा it is certain that BJP will win अब यह हो गया correct I saw the dream I would be an IPS तो देखो I saw the dream मैंने dream देखा I would be an IPS कॉमा लगा है या तो ठीक है या फिर मैं या ड्रीम के बाद I saw the dream that I would be an IPS या फिर यह correct होगा ठीक है दोस्तों समझ गए आप तो इन वर्ट के साथ आपका लगता है that लगता है अब देखते हैं एक और rule fear fear माने क्या होता है डर यह negative चीज है और hope माने क्या होता है कुछ positive चीज के लिए तो हम जब कुई negative चीज हो तो fear यूज करते हैं और hope कुछ positive चीज हो तो hope और इन दोनों के साथ ही हमेशा will लगता है कुछ और नहीं लगता क्यूंकि अगर हमारा अंदर डर क्या है मुझे डर लगता है कि मैं fail न हो जाऊ तो मैं future की बात के लिए डरती हूँ या फिर अगर मुझे उमीद भी है कि मैं top कर जाऊंगी तो मुझे वो future की चीज की उमीद है तो इसलिए हमेशा will लगता है इसके साथ देखो I hope that he will fail in SSE यह hope नहीं यह कोई positive चीज नहीं है यह fail हो जाएगा बिचार और यह positive लगा रहे हो ना यहाँ पर क्या होगा fear I fear that he will fail in SSE और यहाँ will लगा है इसलिए अब correct I hope that he went there अब देखो I hope है hope है मुझे कि वो वह गया था ऐसी hope थोड़ी है तो चलाई गया भाई तो he went there नहीं he will go there I hope that he will go there यह होगा correct ठीक है दोस्तो we suppose they ask the same question हमने सोचा we suppose they ask the same question ठीक है अब suppose है अब suppose यह भी क्या है आपकी एक चीज है क्या आप hope कर रहे हो suppose कर रहे हो कुछ चीज को positivity है यापर तो ठीक है तो suppose के साथ पहले तो हमेशा क्या लगता है that लगता है ठीक है तो we suppose that और फिर ask नहीं होगा they will ask क्योंकि यह एक hope है कि future में होगी तो we suppose that they will ask the same question अब यह हो गया correct he would probably say no देखो यह अब आप future की कोई बात सोच रहे हो और आपको डर है कि वो मना ही करेगा तो you fear this तो यहाँ पर पहली बात तो would नहीं होगा will होगा he will probably say no ठीक है दोस्तों तो अब यह correct होगा मैंने आपको कही का कि would होगा नहीं will ही होगा क्योंकि आपके मन का यह डर है ठीक है I hope that he should have done that मुझे hope है कि should up should कहां से लग गया that he will have भी नहीं होगा for he will do that और done की जगा do हो जाएगा तो I hope that he will do that अब यह होगा correct तो समझ गया आप hope और fear कब कब use होगा या उनका मतलब भी कहीं होगा जैसे hope का मतलब था suppose fear का मतलब था probably say no तो in words में will लगता है ठीक है और देखते हैं आगे but but मतलब कोई contradictory fact हो ना अगर कोई contrary चीज़ बता रही हो तो but लगाते हैं जैसे mangoes are green but apples are green ठीक है mangoes are yellow कर दो चलो mangoes are yellow but apples are green contradiction लग रहा है कि mango और apple में तो ये correct है और देखो और क्या होगा दोस्तो देखते हैं he cut his finger though he did not cry उसने अपनी finger काटी दो अब देखो दो ये contradicted चीज़ है उंगली काटी भाई खून निकल रहा है फिर भी नहीं रोया तो दो नहीं होगा दो माने क्या था हाला की बोला था ना मैंने हाला की नहीं यहां पर बट होगा क्योंकि ये contradictory fact है ठीक है क्या है ये contradictory fact है इसलिए बट लगेगा he left बट अनार होगो बट का मतलब पते क्या है यहां पे बट का मतलब सिरफ एक घंटे पहले वो चला गया बट सिर्फ एक घंटे पहले ये correct है इसको error मत मानिएगा कि ये contradiction नहीं दिख रहा है तो बट नहीं होगा नहीं बट नार गो मतलब सिर्फ एक घंटे पहले चला गया ये correct है I love nobody but him मैं किसी और से प्यार नहीं करता बस उससे करता हूं मतलब उसी से करता हूं बता रहे कि मैं किसी और से नहीं इसी से प्यार करता हूं तो ये एक बट कर contradicting statement है सही है पहले तो कहारा है कि इससे प्यार नहीं करता लेकिन फिर कहारा है उससे प्यार करता हूं We can't do anything but wait हम कुछ नहीं कर सकते सिवाए इंतिजार के तो इंतिजार भी कर रहे हो ना तो contradictory statement है ना तो but यहाँ पर क्या है आपका correct है अब यह तो जो but के साथ जो थे ना आपकी contradiction तो थे but expected थे हम कुछ नहीं कर सकते सिवाए इंतिजार के यह expected है ना आपस में कहते ही हो, लेकिन जब येट लगता है ना, तो अनेक्सपेक्टेड कॉन्ट्रास्ट होता है, आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते हैं, और कॉन्ट्रास्ट हो रहा है, जैसे बता हूं कैसे, ये लुक्स वेरी अगली, बट ही हास लॉट अफ डग डायमेंट्स, अगली है उनको इतनी सारी गुर्लफरेंट्स मिल गई, तो यहां पर क्या होगा, येट होगा, क्योंकि ये एक अनेक्सपेक्टेड कॉन्ट्रास्ट है, एक अनेक्सपेक्टेड था, हम कुछ नहीं कर सकत सिवाएं इंतजार के, बट ये अनेक्सपेक्टेड है, एकदम जटका लगेगा देखके, तो ये लुक्स वेरी अगली, येट ही हास लॉट अफ डग डायमेंट्स, अभ ये करेक्ट होगा, और अन किसली यूज होता है, सिमिलर चीज़ों के लिए, अब देखो कैसे, ये एक्सपेक्टेड है, ठीक है, बट, you have had your meal, बट, you should go there for goodness sake, देखो, तुमने अपना खाना का लिया, बट, तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, गुडनेस सेख के लिए, तो ये अपना खाना खा लिया, और तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, भले भले पन के लिए, गुडनेस सेख के लिए, तो यहाँ एंड है, नॉर्मल बात कह रहे है, हमें एक सिमिलर सी चीज कह रहे है, इसमें कोई contradiction नहीं लगा, ठीक है दोस्तों, तो एंड यूज किया हमने, अगले पे आते हैं, next क्या है आपका, however, howsoever, come what may, all are same, तो ये जब आपके लग जाएं words, तो इनके सा यहाँ पर, however, fast you speak, क्योंकि एडवर्ब of manner है, और बता है, आपको वो हमेशे पहले यूज होता है, तो however, fast you speak, I shall follow you, तब ये correct होगा, ये ठीक है, और however, he decided to help her, उसने सोचा कि वो उसकी मदद करेगा, तो इन सब की बात क्या होता है, आपका generally, एडवर्ब of manner लगता है, however, howsoever come what may, all are same, यहाँ पर ये all are same, ये इसका मतलब था कि ये सारे same है, मैं ये बताना चाहते हूँ, ये oblique नहीं है, कि however हो, howsoever हो, come what में हो, इन सभी का meaning एक ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं ये करने वाला हूँ, ठीक है, next पे आते है, अब next क्या कहता है, देखो, अगर ये words आ तो if लगेगा, या weather लगेगा, he asked that नहीं होता दोस्तो, if होता है, एससी क्या करता है, he inquired के बाद that लगा देगा, पर वो गलत है, he inquired if, या weather, ये correct है, he wanted to know if, he demanded if, he questioned if, तो ये सब क्या लगता है, यहाँ पर दोस्तो, if लगता है, ठीक है दोस्तो, next देखते हम क्या है, because, since, as, देखो, because, since, as, ये हमेशा starting में use होते हैं, ठीक है, और because का मतलब क्या होता है, जब कोई current देना हो, और for क्या होता है, जब कोई similar fact को add करना हो, ठीक है, कोई similar fact add करना हो, तो for, और for हमेशा middle में use होता है, और लेकिन because जो है, वो current के लिए use होता है, क्या बोलता है, आपका current So current के लिए because और for के लिए add similar facts जैसे You are to be punished For you have to be late for today तो दोस्तों क्या है यहाँ पर You are to be punished For you have to come late today तो you are to be punished For you have to come late today अब यहाँ पर for क्यों for नहीं होगा क्योंकि यह कारण दे रहा है कि तुम्हें punish किया जाएगा क्यों क्यों तुम late हुए कुछ additional information देता है बट यहां तो कारण है तो because होगा you are punished because you have come late today ठीक है दोस्तो तो because होगा फिर correct होगा यह it is very cold for it is January अब it is very cold for यह एक additional information दे रहा है कि बहुत थंड है यह कारण नहीं दे रहा है कि बरफ पड़ रही है यह हवा चल रही है यह कारण नहीं दे रहा है एक additional fact बता रहा है for it is January और middle में use हुआ है तो यह for यह correct है we all will die sooner or later since men are mortal and death is inevitable तो हम सब मरेंगे आज नहीं तो कल क्यों क्योंकि man mortal है और death नहीं यह की जा सकती inevitable जिसे रोका ना जा सके तो यह since नहीं लोगेगा दोस्तों क्योंकि मैंने क्या कहा था because since और यह as जो है यह since कभ लगता है आपका या तो present continuous या past continuous हो continuous नहीं sorry present perfect continuous हो या past perfect continuous हो जो कि यहां पर है नहीं तो यह एक information है और middle में है इसलिए मैं for लगाऊंगी यहां पर ठीक है दोस्तों तो यहां पर क्या लगा आपका for लगा उसके बाद अब next पे आते हैं neither nor neither nor मतलब ना तो ये न वो ना ये न वो तो neither he takes coffee neither he takes tea nor coffee ना तो वो tea लेता है न कॉफी लेता है अब देखो यहां पर मैंने क्या का था balance बना के चलना होता है जो nor के बाद जैसा लिखा है न वैसा ही neither के बाद भी होना चाहिए तब balance बनता है तो neither के बाद यहां subject और verb भी है लेकिन nor के बाद सिर्फ coffee है तो यह गलत neither को उठा के यहां ले आओ he takes neither tea nor coffee अब nor के बाद coffee neither के बाद tea balance बन चुका है तो balance बनाना सीखें ठीक है दोस्तो ऐसी अपनी life में भी balance बनाना सीखें आप either or either or मतलब he या तो यह या वो ठीक है he would be either in school or in park तो either के बाद क्या है या तो school या और के बाद park एकदम correct है ठीक है I anyone cares to join देखो I नहीं है यह if है ठीक है if anyone cares to join me in this campaign either now or in future they are most welcome अगर कोई मुझे इस campaign में join करना चाहता है या तो अभी या future में तो उनका स्वागत है उनका welcome है यह कहना चाहरी हूँ ठीक है अब either माने क्या होता है मैंने क्या बताया था या तो ये या वो है ना या तो ये either this या वो दूसरा अब यहाँ पर क्या है either now या future तो कह रहा है या तो अभी या future में पर यहाँ पर if लगा दिया मैंने if if anyone cares अगर किसी को परवा है मुझे campaign में join करने की तो मैं कहरे हूँ किसी को परवा है तो मतलब इच्छा जाहिर कर रही हूँ मैं क्या जाहिर कर रही हूँ बहुत logical question है ये इच्छा जाहिर कर रहा है इसमें ये कि अगर किसी को परवा है मुझे campaign में join करने की तो तो वो मुझे या तो अभी करे या future में करे तो यहाँ इधर नहीं होगा दोस्तों यह error है SSC की दरफ से either now नहीं होगा क्या होगा weather now कि अगर मुझे किसी को join करने की इच्छा है मेरे campaign को या तो अभी या future में या either और तो या तो होता है लेकिन weather और weather और का मतलब क्या होता है चाहे या नहीं चाहे weather और का मतलब चाहे या नहीं चाहे तो क्या कोई campaign में join करना चाहे या नहीं चाहे चाहे अभी चाहे या future में या नहीं चाहे है ना अगर not लगता तो नहीं तो चाहे अभी चाहे या future में चाहे ठीक है दोस्तों यह या तो या तो नहीं है यह इच्छा है इसलिए weather होगा very logical question I hope समझ आया होगा आपको तो weather or का case आप समझ गए न कि weather के साथ अगर कहभी भी और लगा है तो weather लगता है उसकी आगे ठीक है इधर or के लावा weather और भी होता है ऐसे ही अब next पे आते हैं not only but also not only ना तो सिर्फ ये but वो भी ये मतलब है इसका अब not only और फिर but के बाद भी कुछ-कुछ हम यहाँ पर words डाल सकते हैं correct होगा ये लेकिन अगर not के बीच में आपने not or only के बीच में आपने words डाले तो ये wrong हो जाता है सिर्फ but और also के बीच में allowed है ऐसे ही not because but because में correct है या तो not because एक साथ हो और but because एक साथ हो बीच में sentence हो या not because एक साथ हो but के बीच में allowed है but और because के बीच में words और sentences allow है लेकिन not और because के बीच में नहीं है ये चीज बहुत important है और काफी favorite है सिर्फ की repeated है देखो कैसे we will not only learn grammar rules but also practice question तो we will not only के बाद क्या लिखा है मैंने learn grammar rules फिर but also के बाद क्या लिखा है practice questions ठीक है तो क्या होगा यहाँ पर अब क्या होगा देखो यहाँ पर मैंने but also के बाद स्वाल लिखे है कोई verb है नहीं तो we will learn पहले आएगा तो we will learn not only के बाद क्या है grammar rules और फिर but also के बाद practice question तो यह learn verb दोनों के काम आई एक तो इसके भी और इसके भी तो ऐसे balance बना के चलना होता है कि जो but also के बाद जैसा आ रहा है वैसा ही not only के बाद भी आए और देखो she will not only give you money but also some books तो अब यहाँ पर क्या है not only के बाद क्या लिखा है मैंने give you money और but also के बाद क्या लिखा है some books अब यहाँ पर give verb दोनों के लिए use है तो मैं यहाँ पर give को पहले करूँगी she will give not only तो she will give you भी यहीं पर करूँगी she will give you अब not only money but also books तो पहले पैसे की बात होई not only के बाद तो यह give you कहाँ आएगा not only के पहले ठीक है दोस्तों इस तरह से balance बनाना है she is not only good at singing good at dancing but also singing ठीक है तो he is not only अब क्या है good at dancing but also singing तो यहाँ पर good फिर फिर आपका balance खराब कर रहा है तो he is he is good not only के पहले गया he is good not only at dancing but also singing या at singing या फिर but but at singing also तो देखो मैंने क्या का but also के बीच में allowed है कुछ भी तो वो भी correct होता तो समझ गए आप दोस्तों इस तरह से not only but also के बीच में balance कैसे बनाना है समझी गए होंगे ठीक है next conjunction हमारा क्या है until और unless देखो until मतलब देखो इसमें till ये टी है ना टी फॉर टाइम तो ये टाइम को express करें तो until और unless माने condition जब condition express हो तो unless लगता है जब time express हो तो until लगता है देखो और एक बहुत important चीज़ कि कभी भी no या not इनके साथ मत लगाना क्योंकि until का मतलब ही इसमें un मतलब no लगा है unless में भी no लगा है तो इनके साथ no not नहीं लगता कभी ठीक है दोस्तों और as long as भी यहीं पर देखो as long as क्या बताता है it test extent of time for the activity still in progress कोई ऐसा कारेज जो अभी भी progress में है तो उसका extent बताता है as long as ठीक है examples देखते है until we control our emotions we can't crack any government exam देखो until until मतलब जब तक जब तक we control हम अपने emotions को control करें तो यहाँ पर जब तक क्या है तो जब तक मतलब समय बता रहा है जबकि यह condition है तो क्या यहाँ पर until होगा नहीं unless यह condition है कि जब तक हम अपने emotions पर control नहीं करेंगे हम कोई भी government exam clear नहीं कर सकते पाल्दू के time चीजों में अपना समय बरबाद ना करया करें बिल्कुल पढ़ाय पर focus होके पढ़ाय करया करें पूरे दिन जब तक पढ़ाय करनी है पढ़ाय करें एक बार selection हो गया तो फिर सारे emotions को अपने बहने देना ठीक है दोस्तों और देखो यह unless हो गया यह correct हो गया we will have to wait here unless the rain stops अब हमें यह वेट करना पड़े का जब तक बारिश रुके अब यह समय की बात कर रहा है बारिश चाहे एक घंटे में रुकेगी दो घंटे में रुकेगी तो unless नहीं होगा until होगा क्योंकि यह time की बात बता रहा है तो क्या होगा you have to stay here या तो आप यहां पर इसको end में लाओ you have to stay here till it is morning या तो यह पूरा ही उठाके पीछे लेयाओ यहां पर या फिर till को क्या until में बदल दो until it is morning you will have to stay here तो अब until करे जब तक सुबह नहीं होती आपको यहां stay करना पड़ेगा time को दर्शा दिया इसलिए until और देखो until the chairman resign we did not stop our protest तो क्या है यह जब तक chairman resign नहीं क्या हमने अपना protest नहीं रोका यह protest पहले ही हो चुका है रुका नहीं तो यहां पर समय की बात बोल रहा है unless नहीं condition नहीं until क्योंकि यह समय की बात है यह पहले ही हो चुका है तो वह समय जो उसको दर्शाने के लिए until use किया है और देखो you must know the fact that he continued to be lazy as long as he was 20 years old अब देखो you must know the fact तुमें यह fact पता होना चाहिए that he continued to be lazy ज़रकि उसने lazy रहना continue के रखा as long as जब तक वह 20 साल का नहीं हो गया अब 20 साल तक एक समय को दर्शाना तो as long as होगा नहीं होगा until होगा until he was 20 years old यह होगा correct आपका ठीक है दोस्तों और देखो क्या होगा until you stay here until you stay here you will find no time for work so you had go back to your home and concentrate on your project तो क्या होगा until you stay here you will find no time for work so you had go back to your home and concentrate on your project अब देखो जब तक आप यहां रहोगे आपको कोई time नहीं मिलेगा इसलिए घर जाओ और concentrate करो अपने project पर यह कहना चाहता है अब मैंने as long as के वारे में क्या बताय था कि यह एक activity को बताता है जो अभी भी progress में है तो अब देखो आपका project अभी भी progress में है आपको कहा जा रहा है घर जाके project पर concentrate करो तो फिर क्या होगा until लगेगा यहां पर नहीं लगेगा as long as लग जाएगा as long as you stay here you will find no time for work तो इसलिए जाएगे घर और अपने project पर concentrate करिये यह हो गया आपका correct ठीक है दोस्तों अब अगला देखते हैं between and between and अब क्या होगा इसमें between के साथ हमेशा and लगता है और error में हमेशा two लगा देते हैं you can meet me between 8 to 9 a.m. तो यह between between के साथ two नहीं होगा and होगा और देखते हैं now there is no option left so you have to choose between a luminous life और a shameful death अब कोई option नहीं बचा या तो बहुती अच्छी सुन्दर सी life के बीच में चूज करो या फिर दर्दनाख मौत के बीच में तो यहां पर और नहीं होगा between लगा है क्योंकि तो क्या लगेगा दोस्तो and लगेगा ठीक है दोस्तो तो इस तरह से और लगा देते हैं between के साथ और समझ भी नहीं आता कि गलती हो गई next देखते हैं doubt और doubtful अब देखो doubt और doubtful बहुत important rule है कि अगर affirmative sentence है ठीक है दोस्तो तो हम क्या यूज करते है if या weather और अगर negative sentence है तो हम क्या यूज करते है that ठीक है जैसे I doubt that she will attend the ring ceremony तो अगर मैं कहाँ मुझे doubt है कि वो ring ceremony attend करेगी यह इसमें कोई negative चीज है आपकी बताओ है या नहीं नहीं है आप affirmative हो तो that नहीं होगा I doubt if तो if लग जाएगा यहाँ पर क्योंकि कोई negative चीज नहीं आई ठीक है लेकिन she is not doubtful whether she will clear SSC अब यहाँ पर negative आ गई और doubtful लिख दिया ठीक है तो she is not doubtful whether weather नहीं होगा मैंने क्या का वहाँ पर अगर negative sentence आ जाए तो क्या लगता है that तो she is not doubtful that she will clear SSC उसे कोई doubt नहीं है कि वह SSC clear करेगी ही करेगी तो that लगेगा तो negative sentence में क्या लगता है that और affirmative sentence हो तो if लगेगा यह whether तो I doubt if ठीक है अगला देखते है next क्या है हमारा अगला है हमारा supposing और if देखो supposing और if कभी भी एक साथ यूज नहीं होते अलग अलग यूज होते supposing अलग ठीक है इस अलग ठीक है पर एक साथ यूज हो गया तो गलत है supposing if you are wrong what will you do या तो supposing ही लगा लो you are wrong या if ही लगा लो तो कोई एक लगा लो supposing इस आता है पेपर में और वो गलत है एक साथ यूज नहीं होते superflux है अब next दिखते हैं as if या as though ये दोनों के लिए ये rule apply होता है present tense में अगर हो तो कैसे होगा he looks as if he is your boss या he looks as though he is your boss तो अगर तो as if क्या है present tense में यूज वा कि वो ऐसा दिखता है जैसे वो आपका boss हो या he speaks as if या as though she learns painting तो वो ऐसे बात करती है जैसे कि वो painting सीखती है तो ये correct है अगर past tense में यूज हो तो हम वर या वर्ब की second form यूज करते हैं और ये present की unreal situation को दर्शाएगा कैसे जैसे he walks as if the earth belonged to him तो he walks याँ पर तो देखो क्या है ये ऐसा वैसे चलता है जैसे पूरी पृत्वी उसकी हो तो यहाँ पर क्या होगा as if लगा हमारा या as though भी correct था और फिर earth belong to him यहाँ पर वर्ब की क्या लग गई second form लग गई क्योंकि ये present की unreal situation है है या नहीं ये देखो present दिख रहा है आपको walks से दिख रहा है न मैंने walked तो नहीं बोला क्योंकि ये present की unreal situation है और वो हमें पता चला क्योंकि walk के साथ ऐस लगा है ऐसे ही देखो she talks as though देखो as though हो as if लोनों ही correct है मैंने कहा दोनों के लिए rule applicable है तो she talks as though she were from America मैंने क्या कहता या तो verb की second form या were लगेगा तो she were from America भी ठीक है और तीफरा ये कब लगता है past perfect tense में भी लगता है जब unreal situation of past हो जैसे he looked at me as if he had seen me before looked क्या है past tense को दर्शार है unreal situation of past और फिर क्या लगेगा past perfect और वो क्या होता है had plus verb की third form as if he had seen me before तो अब ये ऐसा उसने मुझे ऐसे देखा जैसे पहले भी देखा हो unreal situation है past की ये तो I hope आपको as if और as do का ये तीनों case का rule समझ जा गया होगा next पे हम आते हैं next क्या है हमारा when और while when और while का क्या case है when हमारा interrupting action होता है और while का हमारा as long as इसको दर्शाने के लिए use होता है कैसे जैसे interrupting action कैसे my mother was cooking food while someone knocked at the door अब देखो while नहीं होगा यहाँ पर when होगा कि मेरी मम्मी कुक कर रही थी जब किसी ने door पे knock कर दिया तो when क्या है interrupt कर दिया मम्मी के खाने में किसी ने interrupt कर दिया दखल हो गया तो क्या होगा I left for studies when I was 10 years old तो यह एक interruption है कि मेरी पढ़ाई छूड़के जब मैं 10 साल का था तो यहाँ पर when मेरा correct है लेकिन while कभ यूज होगा जब मैं दो काम एक साथ कर रही हूँ ठीक है जब मैं दो काम एक साथ कर रही हूँ तो while जैसे while I was batting Ram was balling तो दो काम एक साथ हो रही है यहाँ पर कि जब मैं batting कर रहा था तो Ram balling कर रहा था तो यहाँ पर while सही है और when there is a life there is a hope अगर life जिन्दकी है तो उमीद है यह दोनों बाते एक साथ चल रही है तो when नहीं होगा while there is life there is hope और देखो walking along the street at night I saw a ghost मैं street पर चल रहा हूँ रात के टाइम और मुझे भूद भी दिख रहा है दोनों काम एक साथ हो रहे हैं तो walking along the street के आगे walking के आगे मैं while भी लगा दूँगी तो while walking along the street I saw a ghost तो दोनों काम एक साथ हुए तो इसलिए while लगेगा there goes a beautiful saying that when there is a life there is a hope यह मैंने आपको बता भी दिया उपर तो while हो जाएगा क्योंकि as long as जब तक जिन्दकी है तब तक hope है तो यह as long as के मतलब के लिए यूज होती है तो इसलिए इसको ऐसे समझ लो दो काम एक साथ हो तब भी while लगता है ऐसे समझ लो कैसे भी समझ लो देखो while को हम न where as की जगा भी यूज करते है while is used for where as जैसे some people work better to music while others do not तो मैं यह यह वेर आइस की जगा while को यूज कर रही हूँ की जगा मैंने क्या यूज किया while और यह है correct आपका ठीक है दोस्तो और देखो next rule है हमारा next rule क्या कहता है यह rule मैंने आपको बताय था नहीं बताया since, as, or because इनके साथ हम क्या नहीं यूज करते hence, or so, or therefore इनके साथ हम नहीं यूज कर सकते जब हमने since, as, or because लगा है sentence में तो देखो जैसे कैसे as life is beautiful so we must enjoy every second of it अब as से मैंने sentence को शिरू किया तो मैंने क्या कहता so hence or therefore नहीं लगाते तो यह so नहीं आएगा इसलिए so को हटाओ as life is beautiful we must enjoy every second of it अब यह हो गया correct ठीके दोस्तों अब देखो in case या if in case का क्या मतलब है precaution के लिए होता है और if क्या होता है condition देखो I have brought medicine in case your health degrades तो मैं precaution ले रही हूँ मैं दवाई ले रही हूँ मैं precaution ले रही हूँ इसलिए मैंने in case लगा दिया if नहीं लगा सकती थी यहाँ पर ठीके she always carries an umbrella in case if it rains देखो in case और if एक साथ तो use हो ही नहीं सकते तो precaution ले जाती हूँ मैं umbrella लेके जाती हूँ उचाता ले जाती हूँ भाई बारिश न हो जाए मैं भीगना जाऊँ ठीक है she works hard in case work hard in case you want to succeed अब in case यह precaution नहीं है if यह condition है कि महनत करो अगर तुम्हें सफलता चाहिए तो condition है तो if तो ठीक है दोस्तो और यह वला rule मैंने आपको बता ही दिया ask, wanted, to know, demanded, question के साथ हम if या weather लगाते है that नहीं लगाते यह चीज़ मैंने आपको clear कर दी है उपर already अब देखो एक और rule है अगर दो person या दो things are compared in affirmative sentence तो हम as as use करते है positive में और so as use करते है negative में यह तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि so as और as as use करते हैं कैसे लेकिन यहाँ पर मैंने क्या का दो person या things को compare करना हूँ जैसे she is as intelligent if not more intelligent than one of the students of this institute तो she is as intelligent पहली बात तो या as लगेगा क्यों लगेगा क्योंकि एक positive sentence है if not more यही इसका तरीका है as as के बीच में positive degree उसके बाद if not फिर more intelligent किन से other students of institute तो इस तरह से यह rule है हमेशे SSE क्या करता है as intelligent के बाद दूसरा as लगाना छोड़ देता है skip कर देता है और यही error होता है as लगाना होता है SSE काफी बार पूछ चुका है important है और अब हमारा conjunction का last rule है और इसे के साथ हमारे यह chapter भी खतम होगा ago के साथ हमेशा that लगता है it was more than 10 years ago when I came to Delhi with a few friends of mine for higher education SSE क्या करता है ऐसे बड़े-बड़े sentences दे रहता है जिससे आपको identify ना हो पाए कि गलती क्या है तो बड़े-बड़े sentences की practice करें चोटे-चोटे sentences में error निकालना बहुत easy होता है बड़े sentences में दिक्कत होती है it was more than 10 years ago अगो दिख गया मुझे पहली बात यस sentence में end में लगा है मैंने कहा था अगो हमेशे end में लगता है तो इस sentence के end में लगा है सही उसके बड़े लगा दिया मैंने when नहीं होगा that होगा it was more than 10 years ago that I came to Delhi with a few friends of mine अब ये हो गया correct और देखो it was almost 5 years ago since he wrote a letter to me देखने में तो feel आ रही है बहुत की सही है sentence लेकिन नहीं सही है अगो के साथ क्या लगता है that लगता है since नहीं लगता दोस्तो I hope आपको session अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो please hit the like button share करे अगर आपको वीडियो ऐसे ही चाहिए अच्छी और अच्छी लग रही है तो comment करे pre-position start करेंगे अपना next chapter practice sets अलड़ी चल रही है ठीके दोस्तों अपना ध्यान रखे वीडियो को ज़रूँ share करे बना फिर मुझे गुस्सा तो आई जाता है थोड़ी सी गुस्से वाली तो मैं हुई तो अपना ध्यान रखे take care and bye bye